नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का NDC के डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो हर बार जैसा कि आप इस चैनल के ऊपर टीचिंग से रिलेटेड कुछ ना कुछ नया ऐसा चीज़ देखते हैं जिससे कि आप अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकें, लेकिन इस बार हमने कुछ स्पेशल करने का सोचा, NDC classes ने कुछ स्पेशल करने का सोचा और बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि CET के बारे में जो है सारी जानकारी बताई जाए और उसके बारे में स्ट्रेटेजी के बारे में डिस्कशन किया जाए। तो आपकी मांग को मद्देनजर रखते हुए आज हमने कुछ CET के बारे में, स्ट्रेटेजी के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ में क्या कुछ नया NDC classes आपके लिए करने वाला है उसके बारे में हम कुछ आज चर्चा करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एक चीज जो हमें ध्यान रखनी है वो ये है कि CET जो है सेकंड टाइम जो है ऑर्गेनाइज होने वाला है। तो इसके अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं है, तो इसके बारे में कुछ बेसिक बातें भी हम करेंगे, उसके बाद में उसके Syllabus की बात करेंगे, एग्जाम Pattern की बात करेंगे और साथ ही साथ में क्या कुछ नया हम करेंगे उसके बारे में, क्या क्लासें आपकी आ रही है, कब से क्लासें आ रही है, किस तरीके से वो आपको क्लासें मिलेगी और क्या Pattern अपने पास में रहेगा। और साथ ही साथ में अपने एक बात और यहाँ पर करेंगे वो ये है कि कम मेहनत के अंदर किस तरीके से अच्छा स्कोर अपने कर सकते हैं, क्योंकि देखो CET की जो Exam Date है वो भी हमारे यहाँ पर अनाउंस हो चुकी है। ठीक है, CET की Exam Date भी अनाउंस हो चुकी है। तो अब हमें बड़े Syllabus के अंदर कम मेहनत के अंदर अच्छा स्कोर करने के लिए क्या तरीका जो है यहाँ पर बेनिफिशियल होगा उसके बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कुछ बेसिक जानकारी के साथ में। सबसे पहले बात करते हैं कि CET क्या है और CET क्यों जरूरी है। देखो CET का यहाँ पर जो फुल फॉर्म है वो है rajasthan समान पात्रता परीक्षा। ठीक है, ये क्या है, पात्रता परीक्षा है। मतलब कि ये जैसे टीचिंग एग्जाम के अंदर रीट होता है कि रीट के अंदर जो जो पास होगा वो आगे थर्ड ग्रेड एग्जाम जो है वो दे सकेगा। उसी तरीके से rajasthan गवर्नमेंट ने क्या किया, एक CET एग्जाम जो है यहाँ पर कंडक्ट करवाया जा रहा है, जिसके अंदर जो जो कैंडिडेट 40% स्कोर कर लेगा वो सभी पूरे साल के अंदर होने वाले एग्जाम के अंदर वो क्या हो जाएगा, एलिजिबल हो जाएगा। तो CET क्यों जरूरी है? CET जरूरी इसलिए है क्योंकि CET एग्जाम देने के बाद में उसके 40% स्कोर करने के बाद में पूरे साल के अंदर इन CET Pattern के अंदर जो जो भी एग्जाम रखे गए हैं उन सभी एग्जाम को आप देने के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे। तो फर्स्ट स्टेप अब क्या हो गया है कि अगर किसी भी एग्जाम को आपको देना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, CET क्वालिफाई करना पड़ेगा। ठीक है, CET हमें क्या करना पड़ेगा, क्लियर करना पड़ेगा। ठीक है, CET जब हम क्लियर कर लेंगे तो नेक्स्ट वैकेंसियां जब आएगी तो उसके अंदर बताया जाएगा कि CET 10+2 के अंदर कौन सी वैकेंसियां रखी गई है, CET ग्रेजुएशन के अंदर कौन सी वैकेंसियां रखी गई है। अब अगर आपका CET क्लियर है तो आप उन उन वैकेंसियों के एग्जाम दे पाएंगे, उन उन फॉर्म को आप भर पाएंगे। ठीक है, तो ये है क्यों CET जरूरी है उसके बारे में।
अब थोड़ा सा एग्जाम Pattern के ऊपर हम बात कर लेते हैं। एग्जाम Pattern देखो, जैसे ही हम ट्वेल्थ क्लास क्लियर करते हैं उसके बाद में हमें सबसे पहले किसकी तैयारी करनी पड़ेगी। अब अब अगर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना है तो उसके लिए हमें करनी पड़ेगी CET के एग्जाम की तैयारी। अब CET जो है वो हमारे दो मोड के अंदर होता है, ठीक है, दो मोड के अंदर। एक लेवल होता है उसका टेन प्लस टू लेवल, ठीक है। देखो एक लेवल जो है ये है टेन प्लस टू लेवल, मतलब जो भी कैंडिडेट हमारे ट्वेल्थ पास आउट है वो टेन प्लस टू लेवल का जो है फॉर्म यहाँ पर भरेंगे और उसके अंदर अगर हम क्लियर होते हैं तो जो जो एग्जाम इसके अंदर आते हैं वो हम एग्जाम इसके भर सकते हैं, ठीक है। तो देखो इसकी Exam Date जो है वो हमारी यहाँ पर अनाउंस हो चुकी है, तो वो कितनी है, छब्बीस तारीख दसवां महीना और दो हज़ार चौबीस, ठीक है। मतलब लगभग दो से दो सवा दो महीने हमारे पास में है, ठीक है। तो दो महीने के अंदर हमें इसकी तैयारी बिल्कुल अच्छे से करनी है। और एक जो है वो है ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर, मतलब जो जो कैंडिडेट ग्रेजुएट हो चुके हैं वो इस फॉर्म को हमारे यहाँ पर फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब इसकी Exam Date भी देखो पच्चीस टू अट्ठाईस सितंबर जो है ये हमारी Exam Date यहाँ पर अनाउंस हो चुकी है, ठीक है। अब देखो इस एग्जाम के अंदर सबसे बड़ी बात, पहले जो था जिसके अंदर टॉप पंद्रह गुना कैंडिडेट को ही पास किया जाता था, कितने, पंद्रह गुना, लेकिन थोड़ा सा Pattern के अंदर अभी चेंजिंग कर दी गई है और इस बार हमारा थोड़ा सा जो Pattern है वो ईजी कर दिया गया है, वो हमें चालीस परसेंट कर दिया। मतलब कि जब CET का एग्जाम होगा तो आपको मिनिमम चालीस परसेंट जो है यहाँ पर कवर करने जरूरी है। मतलब चालीस परसेंट अगर पास पासिंग मार्क्स अगर आप लाना चाहते हैं तो आपको चालीस परसेंट नंबर यहाँ पर लाने पड़ेंगे, ठीक है। अगर ज़्यादा लाते हैं तो भी बहुत अच्छा है, लेकिन मिनिमम अपने को चालीस परसेंट लाने पड़ेंगे। और ये जो परसेंटेज हम कितने भी लेकर आते हैं ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, क्वालिफाइंग नेचर। ऐसा नहीं है कि अगर ज़्यादा परसेंटेज लाते हैं तो किसी एग्जाम के अंदर इनको जोड़ा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। मिनिमम फोर्टी परसेंट है और फोर्टी परसेंट वाला यहाँ पर पास होगा और आगे एग्जाम जो है देने के लिए वो एलिजिबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे दो Pattern के ऊपर। इसका मतलब क्या हुआ कि अभी जो ट्वेल्थ पास आउट है या फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के जो बच्चे हैं उन्हें ये वाला फॉर्म भरना होगा और इसकी तैयारी करनी पड़ेगी, और जो ग्रेजुएट है उनको ये वाला और ये वाला दोनों फॉर्म भरने हैं, दोनों फॉर्म फिल करेंगे तो हम दोनों के अंदर जो भी वैकेंसी आएगी वो दोनों वैकेंसियों के अंदर हम फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल अगर आपको बताऊं तो देखो पिछली बार टेन प्लस टू के अंदर एलडीसी का एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा था, मतलब कि जो कैंडिडेट टेन प्लस टू वाला CET क्लियर थे वो एलडीसी का दे सकते थे, और जो ग्रेजुएशन लेवल वाला क्लियर थे वो हमारा कौन सा एग्जाम दे सकते थे, वो अकाउंटेंट वगैरह का जो एग्जाम थे वो इसके अंदर यहाँ पर दे सकते थे। तो उसके लिए क्या जरूरी था, अगर आपने ग्रेजुएशन CET क्लियर है तो ही आप ये फॉर्म भर सकते हैं, और अगर आप टेन प्लस टू CET क्लियर है तो ही आप एलडीसी का फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। ये था हमारे एग्जाम Pattern की बात। अब हम कुछ बातें करते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है हमारे यहाँ पर आने वाले हैं, ठीक है। CET के Syllabus की बात कर रहे हैं, हालांकि अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ है ये Syllabus जो है, डिस्कशन जो हो रहा है ये पिछली बार जो इसका Syllabus था उसी के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसके अंदर जो पिछला नोटिफिकेशन था उसके अंदर ये बताया गया था कि टोटल 150 क्वेश्चन है, ठीक है, 300 मार्क्स है, ठीक है, 300 मार्क्स है। इसके अंदर कोई भी सेपरेट टॉपिक वाइज या फिर सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग क्वेश्चन नहीं बताए गए थे, लेकिन फिर भी पिछले साल के आंकड़ों के आधार पर हमने कुछ एनालिसिस किया और हमने क्वेश्चन की संख्या निकाली कि लगभग किस टॉपिक से कितने प्रश्न जो है हमारे यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। तो उस एनालिसिस के आधार पर जो rajasthan जीके है उससे 60 से 65 क्वेश्चन देखने का एक अनुमान है। 60 से पैंसठ क्वेश्चन, 60 टू 65 क्वेश्चन जो हम यहाँ पर पेपर के अंदर जनरली देखे जाते हैं। इंडियन जीके भी Syllabus के अंदर है तो 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन इंडियन जीके से यहाँ पर पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो मैथ और रीजनिंग, मैथ और रीजनिंग से कितने क्वेश्चन है, 12 से 15 क्वेश्चन यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। मैथ्स और रीजनिंग से 12 क्वेश्चन से 15 क्वेश्चन के बीच। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी के 12 से 15 प्रश्न हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये हम बात कर रहे हैं जनरली, क्योंकि अलग-अलग डिवाइडेशन नहीं किया गया। ये हमने एक एनालिसिस करके हमने इस प्रश्नों की संख्या निकाली है कि किस सब्जेक्ट पर, किस टॉपिक पर हमें ज्यादा जोर जो है यहाँ पर देना चाहिए। उसके बाद में देखो हिंदी, इंग्लिश और करंट जीके, इसके 25 क्वेश्चन, 25 प्रश्न जो है यहाँ से हमें पूछे गए थे। और कंप्यूटर के देखो 5 से 7 प्रश्न, कंप्यूटर के भी यहाँ पर 5 से 7 प्रश्न अपने को देखने को मिले थे, ठीक है। अब देखो इसके अंदर अपने को क्या करना है, 40% मार्क्स जो है कवर करने हैं, ठीक है। 40% जो प्रश्न अपने को, 40% मार्क्स अपने को लेकर आने, इसका मतलब कितने प्रश्न अपने को सही करने हैं, 60 क्वेश्चन जो है अपने को यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट करने हैं, ठीक है। अब देखो एक तरीका तो ये बनता है कि पूरा Syllabus पढ़ा जाए, लेकिन उसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा बड़ा Syllabus है, तो इस Syllabus को ध्यान में रखते हुए हमें स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी। तो उसकी स्ट्रेटेजी मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप 20% मेहनत के अंदर, 20% मेहनत के अंदर आप 80% स्कोर तक कवर कर सकते हैं, 80% तक का स्कोर आप कवर कर सकते हैं, वो भी कुछ भी खर्च किए बिना, बिल्कुल बहुत ही कम टाइम के अंदर आप ये स्कोर कर सकते हैं। देखिए सबसे पहली बात कि मैथ्स और रीजनिंग बहुत ही इजी लेवल की जो है यहाँ पर आती है। मैथ्स और रीजनिंग बिल्कुल इजी लेवल की, इसके देखो 12 से 15 प्रश्न, आप यहाँ पर 15 प्रश्न मान सकते हैं, ठीक है। 15 प्रश्न हमें यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग बिल्कुल इजी वे के अंदर दे सकता है। सेकंड पॉइंट देखिए यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, देखो बिल्कुल 10वीं लेवल की साइंस आती है, बिल्कुल इजी लेवल की साइंस आती है। तो अगर अपने थोड़ा बहुत भी अगर अच्छे से पढ़ते हैं तो अपने बहुत ही कम समय के अंदर ये जो 12 से 15 प्रश्न हैं ये हम यहाँ पर कवर कर सकते हैं। तो एक बार 15 प्रश्न अप्रोक्सीमेटली हम यहाँ पर मान लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो जो यहाँ पर rajasthan जीके है, rajasthan जीके अकेला हमें कितने प्रश्न दे रहा है, 60 से 65 प्रश्न जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर देखो, अब हिंदी, इंग्लिश और करंट जीके, ठीक है। तो हिंदी जो है बिल्कुल इजी वे के अंदर आराम से हम तैयार कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है, तो बिल्कुल इजी वे में अपने यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। तो 25 प्रश्न में से ऐसा समझ लीजिए कि 10 प्रश्न हिंदी के होंगे और 10 प्रश्न लगभग इंग्लिश के और 5 प्रश्न पिछली बार करंट जीके के अंदर इसके अंदर पूछे गए थे, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पर कितने क्वेश्चन हम बिल्कुल इजी वे के अंदर 2 महीने में कवर कर सकते हैं। अगर हम rajasthan जीके को पढ़ते हैं तो ये देखो 60 और 30 90, 90 और 10 100, 100 नंबर का हम बिल्कुल इजी वे के अंदर यहाँ से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। 100 नंबर की तैयारी बिल्कुल इजी वे में की जा सकती है, ठीक है। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ तैयार क्या करना है, rajasthan जीके, मैथ्स, रीजनिंग और साइंस, और साथ ही साथ में अपने को अगर हिंदी भी तैयार कर लेते तो 10 प्रश्न अपने हिंदी के कहीं भी नहीं जाने वाले, बिल्कुल ईजी वे में हम तैयार कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो थोड़ी सी और हम बात करते हैं कि टोटल क्वेश्चन जो है कितने हैं, 150 प्रश्न हैं और 100 प्रश्न हम बिल्कुल इजी वे में यहाँ से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो टोटल कितने मार्क्स है, 300 मार्क्स हमारे यहाँ पर टोटल 300 में से जो है हमारे यहाँ पर मार्क्स आने वाले हैं और प्रश्न कितने रहने वाले हैं, 150। और ड्यूरेशन देखो कितना, 3 घंटे का पेपर है। पेपर कितने का है, 3 घंटे का। अब देखो यहाँ पर पासिंग मार्क्स, इस बार जो पासिंग मार्क्स है वो चेंज कर दिया गया, इस बार हमारा 40% कर दिया गया। 40% का मतलब हो गया 60 क्वेश्चन हमें यहाँ पर सही करने। अब देखो नेगेटिव मार्किंग, जो पिछले बार तक इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, लेकिन इस बार इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग 1/3 कर दी गई है। कितनी, 1/3 अपने नेगेटिव मार्किंग कर दी गई है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, तैयारी को बिल्कुल एक Pattern के साथ में करना पड़ेगा और बहुत ईजी वे के अंदर हम उस Pattern से अगर हम करते हैं तो हम उसको बहुत अच्छी तरीके से 40% हम स्कोर कर सकते हैं। अब ये तो बात रही स्ट्रेटेजी की और एग्जाम Pattern की। अब हम बात करते हैं कि NDC classes आपके लिए क्या नया करने वाला है, ठीक है। अब देखो क्या नया होने वाला है इसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखो अब यहां पर क्या होगा कि मैथ्स, साइंस, रीजनिंग और जनरल नॉलेज मतलब कि जीके, इन सब की क्लासेज आपको यहां से मिलने वाली। क्या मिलेगी, क्लासेज मिलेगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेज आपको यहां से मिलने वाली है, ठीक है। और ये जो क्लासेज होगी बिल्कुल हम एक ऐसे Pattern के ऊपर लगाएंगे जिससे कि बहुत कम समय के अंदर बहुत अच्छी चीज आप सीख सके। तो हम बात करते हैं कि क्या Pattern के ऊपर होगी। तो ये जो क्लासेज होगी ये सभी होगी objective, objective with theory. With theory का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे वैसे वैसे उसकी थ्योरी पार्ट आपको बताया जाएगा। अब रीजन क्या है कि हमने यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्यों चुना, तो देखिए जनरली आप देखिए, जैसे आपने देखा होगा कि मैथ्स के अंदर हम पूरी एक्सरसाइज पढ़ते हैं, और कुछ फॉर्मूले पढ़ते हैं, उनमें से कुछ फॉर्मूले ऐसे होते हैं जो हमारे कभी भी यूज ही नहीं आते, ठीक है। अब क्वेश्चन Pattern पर चलेंगे तो वो जो एक्स्ट्रा फॉर्मूले हैं वो हमारे पास में नहीं आएंगे, और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, उन क्वेश्चन को हम करने का तरीका सीखेंगे, साथ ही साथ में उनकी अप्रोच भी सीखेंगे कि इस तरीके के क्वेश्चन को किस तरीके से हम अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब यही बात साइंस रही बात रीजनिंग की, तो रीजनिंग के अंदर मैथ्स के अंदर और साइंस के टोटल मिला के देखो आपको जो इसके प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। देखो क्लासेस किस तरीके से होगी, एक कंबाइंड क्लास होगी वो इनकी होगी और एक कंबाइंड क्लास होगी वो इसकी होगी, मतलब टोटल एक क्लास इसकी और एक क्लास इसकी आपको डेली को डेली मिलेगी, ठीक है। डेली जो क्लास है इनकी मिलेगी। अब देखो क्लास कैसे होगी, इसके जो टॉपिक होंगे आपको बताए जाएंगे, ठीक है। इसके जो टॉपिक पहले से आपको बताए जाएंगे कि आज की क्लास के अंदर ये टॉपिक जो है हम डिस्कशन करने वाले हैं, मतलब कि इस टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन हमें देखने को मिलेंगे। जैसे मान लीजिए मैथ्स के अंदर मान लीजिए कि कोई भी टॉपिक, मान लीजिए कि नंबर सिस्टम हमने यहाँ पर बता दिया जाएगा। साइंस के अंदर मान लीजिए कि changes, physical and chemical changes topic बता दिया। रीजनिंग में मान लीजिए कोडिंग डिकोडिंग। इस तरीके से पहले दिन आपको टॉपिक जो है बता दिया जाएगा और वो कैसे पता चलेगा आपको, वो पता चलेगा आपको टेलीग्राम से। उसके लिए आपको टेलीग्राम जो है यहाँ पर ज्वाइन करना पड़ेगा और अपने लिंक के अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर वो उसका जो लिंक है अपने को देखने को मिलेगा और वहां से हम ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो Pattern क्या रहेगा, हर क्लास के अंदर एक घंटे डेढ़ घंटे की जो क्लास होगी उसमें मैथ्स के, साइंस के और रीजनिंग के क्वेश्चन लाए जाएंगे और साथ ही साथ में उसकी थ्योरी पार्ट और फॉर्मूले के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन किस तरीके से होंगे, लगभग लगभग पंद्रह क्वेश्चन मैथ्स के, पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग के और बीस क्वेश्चन साइंस के, मतलब हर क्लास के अंदर आपको पचास प्रश्नों की व्याख्या मिलेगी। पचास प्रश्नों को करने का तरीका सीखेंगे, पचास प्रश्नों की आपको इसकी व्याख्या मिलेगी। अब let us suppose ये क्लास जो है आपकी साठ दिन चल जाती है, साठ दिन मतलब कि अगर दो महीने चलती है तो कितने क्वेश्चन हो जाएंगे यहाँ पर, तीन हजार प्रश्न। अब एक बात सोचिए कि जिस टॉपिक को हम बहुत ही मुश्किल समझते हैं उन टॉपिक्स की अगर तीन हजार प्रश्नों की आपके सामने व्याख्या कर दी जाए तो आप बिल्कुल एक्सपर्ट उन टॉपिक्स के बन जाएंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इन टॉपिक के लिए एक कॉपी लेनी है और डेली जो प्रश्न यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं उसको कॉपी में नोट कीजिए और साथ ही साथ में उसकी व्याख्या जो है वो आपको साथ में यहाँ पर नोट करने वाले करनी है, ठीक है। तो ये देखो एक क्लास की बात हुई, एक क्लास के अंदर ये होगा। और देखो सेकंड क्लास जो होगी वो होगी जनरल नॉलेज की। जनरल नॉलेज की मतलब कि यहाँ पर rajasthan जीके यहाँ पर रखा जाएगा, जिसका कितना पोर्शन है, साठ से पैंसठ प्रश्न, ठीक है। और ये जो तीन टॉपिक है, ये देखिए ये जो तीन टॉपिक है अपने लगभग पच्चीस से तीस प्रश्न, ठीक है, 25 से 30 प्रश्नों का यहाँ पर कंटेंट जो है आपको तैयार करवाया जाएगा। तो मैं इन शॉर्ट कह सकता हूँ कि अगर आप दिन के दो घंटे देते हैं तो 100 प्रश्नों का आपको मैटर यहाँ पर तैयार मिलेगा। मतलब 100 प्रश्नों को आप बिल्कुल इजी वे में दो घंटे के अंदर स्कोर कर सकते हैं। ये होता है स्मार्ट स्टडी, ठीक है, ये होती है स्मार्ट स्टडी, ठीक है। मतलब कि आपके सामने चार सब्जेक्ट है वो यहाँ पर NDC क्लासेज जो है क्लासेज न्यू क्लासेज लेके आ रहा है, ठीक है। अब देखो रही बात बाकी बचे हुए सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करते हैं, अब अगर देखो जीके की बाद में, जीके के अलावा अब देखिए यहां पर बचता है हिंदी। तो हिंदी की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट जो है हमारे यहाँ पर चैनल के ऊपर है। तो अगर आप हिंदी को भी अगर तैयार करना चाहते हैं बिल्कुल शानदार तरीके से, तो पूरी की पूरी हिंदी हमारे यहाँ पर सर ने पूरी कवर करवाई हुई है, जो कि हमारे ऑल एग्जाम के लिए, सभी एग्जाम के लिए, मोस्टली CET और पटवारी वाले, CET और पटवारी, CET और पटवारी वाले ये जो जीके जो हमारे यहाँ पर हिंदी है बहुत अच्छे से कर सकते हैं और यहाँ पर भी उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो देखिए अभी तक हमने तीन घंटे की स्ट्रेटेजी आपको बताई है और इन तीन घंटे के अंदर आप लगभग 100 से 110 प्रश्नों को यहाँ पर कवर करेंगे। तो अगर आप रेगुलर क्लासेज लेंगे तो आपको इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। और सबसे बड़ी बात देखिए यहाँ पर हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई ऐसा बच्चा होता है जो ऑब्जेक्टिव के साथ में सब्जेक्टिव क्लासेज भी चाहता है, ठीक है, सब्जेक्टिव क्लास भी चाहता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आपको जीके के लिए देखो ये है जीके और यहाँ पर है rajasthan जीके के अंदर भूगोल आता है, ठीक है। तो इन दोनों की प्लेलिस्ट यहाँ पर बनी हुई है। तो अगर आप बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त तैयारी चाहते हैं तो पहले दिन जैसे ही आपको टॉपिक बताया जाता है, सबसे पहले आप सब्जेक्टिव क्लास जो यहाँ पर करवाई गई है, थ्योरी के साथ में जो पार्ट यहाँ पर करवाया गया है, पहले आप उसको देखें, ठीक है। उसके बाद में उसका ऑब्जेक्टिव पार्ट करवाया जाएगा तो उसके ऑब्जेक्टिव भी देख लीजिए। तो आपका बिल्कुल 100% आपके मार्क्स जो है यहाँ पर कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो ये बात रही जीके की। और हिंदी जो है यहाँ पर हिंदी भी अपने पूरा जो पोर्शन है यहाँ पर कवर करवाया जा चुका है, ठीक है। और मैथ और रीजनिंग और साइंस ये तीनों टॉपिक जो है आपको थ्योरी साथ साथ में थ्योरी भी बताई जाएगी, साथ साथ में फॉर्मूले भी आपको बताते हुए हम आगे चलेंगे, ठीक है। तो जबरदस्त तैयारी जो अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, टेलीग्राम का जो लिंक है NDC क्लासेज लिखकर अगर आप सर्च करेंगे तो वो आपको यहाँ पर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर पाएंगे। और टेलीग्राम चैनल के ऊपर ही सारी की सारी जानकारियां दी जाएगी कि कब कौन सा टेस्ट होने वाला है, ठीक है, कब कौन से टॉपिक की क्लास होने वाली है। तो वो टॉपिक जानने के लिए आपको जो है हमारा टेलीग्राम लिंक जो है यहाँ पर ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब जानकारी थी आज की क्लास के ऊपर। और साथ ही साथ में कुछ टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव जो है आपको हर क्लास के अंदर देखने को मिलेंगे, टॉपिक वाइज होंगे तो उससे क्या होगा कि आपको हर टॉपिक की जानकारी बहुत ज़्यादा अच्छे से हो जाएगी और क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरीके से लाए जाएंगे कि उन क्वेश्चन के आधार पर ही पूरे टॉपिक को कवर कर दिया जाए। ठीक है, तो ये थी हमारी एक आपके CET के बारे में जानकारी, जिसके अंदर आपने कुछ स्ट्रेटेजी के बारे में जाना, कुछ CET एग्जाम Pattern के बारे में जाना और ये भी जाना कि CET के ऊपर NDC classes आपके लिए क्या खास लेकर आया है। साथ ही साथ में अब आपको इंतजार होगा कि क्लासेज कब से स्टार्ट होने वाली है, तो जल्द ही कुछ चार पाँच दिनों के अंदर अंदर आपको क्लासेज जो है देखने को मिलेगी। तो बिल्कुल तैयार हो जाइए और दो महीने के अंदर अंदर आपको ऐसा स्कोर करना है कि आपको इसका जो हेल्प है वो आगे आने वाले पटवारी और पूरे साल के एग्जाम के अंदर आपको इसका फायदा मिलना चाहिए। तो इसी के साथ में बने रहिए NDC classes के साथ में। Keep learning, keep growing with NDC classes. Thank you.